Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए ट्वेल्थ इंग्लिश सौ मार्क्स के ग्रामर पोर्शन का मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक वॉइस। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे वॉइस से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं। तो आपको लास्ट तक वीडियो को देखना है और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है। और आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वॉइस। चलिए तो देखते हैं वॉइस किसे कहते हैं, पहले इनके बारे में जान लेते हैं। वॉइस किसे कहते हैं? किसी वाक्य में प्रयुक्त वर्ब का वह रूप है। क्या बोला जा रहा है? किसी वाक्य में प्रयुक्त वर्ब का वह रूप है जो यह दिखाता है कि या तो कर्ता कुछ करता है या स्वयं कर्ता पर ही कुछ घटित हो रहा है। यानी क्या बताया जा रहा है, या तो कर्ता कुछ करता है यानी सब्जेक्ट कुछ करता है या सब्जेक्ट पर कुछ घटित होता है। तो एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग जान लेते हैं। राम इज बीटिंग, यहाँ पे कर्ता क्या कर रहा है? बीटिंग कर रहा है यानी पीट रहा है। और सेकंड यानी जो आपका एग्जाम्पल है इसमें क्या बोला जा रहा है, राम इज बीइंग बीटन, यानी जो यहाँ पे राम पर क्या किया जा रहा है, पीटा जा रहा है राम को, यानी यहाँ पे कर्ता पे काम किया जा रहा है और यहाँ कर्ता खुद स्वयं काम कर रहा है यानी पीटने का। और यहाँ पे पीटने का काम किस पर हो रहा है, यहाँ पे कर्ता पर हो रहा है, सब्जेक्ट पर हो रहा है, यानी कि राम पर हो रहा है। तो यहाँ से वॉइस का डेफिनेशन पता चल गया। पहले वाक्य में कर्ता राम है, यानी हम लोग देख लेते हैं इस जो हमने मैंने एग्जाम्पल दिया आपको, यहाँ पे पहले वाक्य में कर्ता क्या है, सब्जेक्ट क्या है, राम है, जो क्रिया का क्या कर रहा है, संपादन कर रहा है, यानी क्या कर रहा है, क्रिया को वो संपादन कर रहा है, किसी को वो पीट रहा है। इस सेंटेंस में उन्होंने क्या कर रहा है, किसी को पीट रहा है, अर्थात राम यानी कर्ता। राम क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है यानी कर्ता है। क्या है वो, सक्रिय है, एक्टिव है। क्या है वो, एक्टिव है। एक्टिव क्यों है, क्योंकि वो क्रिया को कर रहा है, पीटने का काम कर रहा है, इसलिए वो क्या है, एक्टिव है। इसलिए इस वाक्य में प्रयुक्त क्रिया इस बीटिंग, यहाँ पे क्रिया क्या है, इस बीटिंग को एक्टिव वॉइस में होना समझा जाएगा। यहाँ पे जो बीटिंग है उसको एक्टिव वॉइस में समझा क्यों जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कर्ता काम को कर रहा है यानी कर्ता एक्टिव में है, इसलिए यहाँ पे जो जो वर्ब हो जाएगा बीटिंग हो जाएगा, उसको एक्टिव वॉइस में होना समझा जाएगा। और दूसरे वाक्य में क्या है, यहाँ में भी कर्ता क्या है, राम ही है, परंतु यहाँ राम पीट नहीं रहा है। यहाँ पे राम पीट नहीं रहा है, बल्कि बल्कि क्या कर रहा है, खुद पीटा जा रहा है। देखते हैं हम लोग आगे, चलिए आगे क्या बोला जा रहा है, VOICE दो प्रकार के होते हैं। चलिए मैं आपको बता दूं, जो VOICE होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? फर्स्ट में आपका एक्टिव VOICE, सेकंड में आपका passive voice। तो हम लोग जानेंगे एक्टिव VOICE के बारे में और passive voice के बारे में अलग-अलग से। तो चलिए देखते हैं हम लोग एक्टिव और passive voice को। चलिए आपको लास्ट तक वीडियो को देखना है, क्योंकि इसमें जितने भी डाउट्स हैं आपके सारे को क्लियर कराया जाएगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे एक्टिव VOICE। तो एक्टिव VOICE किसे कहते हैं, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, a verb is said to be in the active voice, यानी कोई भी वर्ब उस वक्त एक्टिव VOICE में कहा जाएगा व्हेन, जब its form shows that the person और thing denoted by the subject does something, something यानी कुछ वो कर रहा है, जब उसको डिनोट किया जाएगा कुछ करने से, तब हम कहेंगे कि एक्टिव VOICE में है। अब देख लेते हैं हम लोग passive voice। Passive voice किसे बोलते हैं। चलिए एक्टिव VOICE हम लोगों ने देख लिया क्या होता है, जब कोई कर्ता कोई काम को यानी कर रहा है उसको डिनोट किया जाएगा कि वह काम को, किसी काम को कर रहा है, तब हम उसको एक्टिव VOICE में बोलेंगे। अब देखेंगे हम लोग passive voice किसे बोलते हैं। चलिए यहाँ पे passive voice क्या है, a verb is said to be in the passive voice when its form shows that something is done to the person और thing denoted by the subject. यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, कोई भी वर्ब passive voice में तब कहलाएगा जब कोई कर्ता पर ही स्वयं कुछ घटना घटित होगा, यानी उस पर ही क्या होगा, उसी चीज़ को डिनोट किया जाएगा करने का। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, passive voice बोलेंगे। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग, यानी आप पहले नोट देख लीजिए, यहाँ पे नोट में क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिएगा, आप नोट कीजिएगा। वस्तुतः क्या होता है, VOICE वर्ब का होता है, यानी आपको सेंटेंस में जो वो होता है क्या होता है, VOICE होता है, किसका होता है, वर्ब का होता है, सेंटेंस का VOICE नहीं होता है, यानी VOICE किसका होता है, वर्ब का होता है। परंतु सेंटेंस में प्रयुक्त वर्ब, क्या बोला जा रहा है, जो सेंटेंस में जो वर्ब रहता है मौजूद रहता है, अगर एक्टिव VOICE में रहता है तो सेंटेंस या क्लॉज क्या है, एक्टिव VOICE में होना समझा जाता है। लेकिन क्या होता है, मैंने आपको बता दिया, जो वर्ब जो हो, यानी वर्ब क्या होता है, VOICE में होता है, सेंटेंस VOICE में नहीं होता है। लेकिन अगर सेंटेंस में जो क्या है, वर्ब अगर एक्टिव VOICE में है तो पूरे सेंटेंस को क्या समझा जाता है, वो एक्टिव VOICE में ही समझा जाता है। अगर प्रयुक्त वर्ब passive voice में रहता है और वर्ब क्या रहता है, अगर passive voice में रहता है तो पूरे सेंटेंस या क्लॉज को भी passive voice में होना समझा जाता है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है आपको कि सेंटेंस का VOICE नहीं होता है, VOICE किसका होता है, वर्ब का होता है। चलिए वर्ब की ही वजह से ही सेंटेंस को VOICE में समझा जाता है। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग आगे। चलिए अब कुछ देख लेते रूल क्या बताया जा रहा है यहाँ पे। WOICE के इंटरचेंजिंग करते समय, यानी जो WOICE है उसको अगर हम इंटरचेंज करेंगे, उसको बदलेंगे, उस समय क्या किया जाता है, एक्टिव वर्ब के ऑब्जेक्ट को, यानी जो एक्टिव वर्ब का ऑब्जेक्ट होगा उसको पैसिव वर्ब का सब्जेक्ट बना दिया जाता है। ये रूल है तो आपको याद रखने हैं। क्या किया जाता है, एक्टिव WOICE से passive VOICE बदलने के समय जो एक्टिव WOICE का, जो एक्टिव वर्ब का जो क्या रहता है ऑब्जेक्ट रहता है, उसको पैसिव वर्ब का सब्जेक्ट बना दिया जाता है। किसमें, passive VOICE में। तथा एक्टिव वर्ब का जो सब्जेक्ट होता है उसको पैसिव वर्ब का एजेंट बना दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको दो रूल याद रखने हैं। क्या किया जाता है, एक्टिव से पैसिव में बदलने के लिए जो एक्टिव वर्ब का क्या रहता है, जो ऑब्जेक्ट रहता है उसको पैसिव में सब्जेक्ट बना दिया जाता है, तथा जो एग्जेक्ट यानी जो एक्टिव वर्ब का जो सब्जेक्ट होता है उसको पैसिव का वर्ब का एजेंट बना दिया जाता है। अगर ये एजेंट वाक्य के अर्थ भाव को स्पष्ट करने के लिए आवश्यक हुआ तो इसे क्लॉज के अंत में बाई या अन्य उपयुक्त प्रेपोजिशन लगाकर रख दिया जाता है। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, अगर जो ये एजेंट होता है उसको क्या किया जाता है, अगर वो अर्थ या भाव को स्पष्ट करता है तो उसको क्लॉज के अंत, अंत में क्या किया जाता है, बाई या अन्य उपयुक्त प्रेपोजिशन लगाकर रख दिया जाता है। तो हम लोग सारे को एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे, तो आपको लास्ट तक वीडियो को देखना है। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट में एक्टिव से पैसिव में कैसे बदला जाता है। चलिए तो देखते हैं हम लोग क्या है यहाँ पे। देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस देखेंगे हम लोग, यानी इस वीडियो में हम लोग जो प्रेजेंट टेंस है उसमें जितने भी यानी जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट परफेक्ट या प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, सारे को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, कैसे उसको पैसिव में चेंज किया जाता है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बदलने के लिए जो इसका पैसिव फॉर्म होगा क्या होगा, यानी जो हेल्पिंग वर्ब होगा एम is are या प्लस क्या हो जाएगा वर्ब थ्री, यानी we three हो जाएगा। तो आपको याद रखने हैं, कोई भी एक्टिव WOICE को passive VOICE में बदलने के लिए हम लोग वर्ब थ्री का इस्तेमाल करेंगे, चाहे प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो, फ्यूचर में हो, कोई सा में भी हो, हम लोग we three का इस्तेमाल करेंगे, तो आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या बोला जा रहा है। He helps me, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एग्जाम्पल है, he helps me. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I am helped by him. तो मैंने आपको बता दिया था जो एक्टिव का क्या हो जाएगा, एक्टिव का जो ऑब्जेक्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पैसिव में सब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे मी क्या है, सब्जेक्ट यानी ऑब्जेक्ट केस में मी है, तो सब्जेक्ट केस में क्या हो जाता है, वो आई हो जाता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, I am, मैंने आपको बता दिया था एम is या आर लगेगा, तो आई के साथ क्या लगेगा, एम लगेगा। और मैंने बताया आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, तो I am helped by, मैंने आपको बता दिया था जो एजेंट क्या होगा, मेन होगा, मुख्य रूप से होगा, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, बाई लगाकर उसको सेंटेंस को पूरा किया जाएगा। तो यहाँ पे I am helped by him हो जाएगा, यानी ही से यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसका हिम हो जाएगा। चलिए तो हो गया आपका डाउट क्लियर एग्जाम्पल के माध्यम से। अब देख लेते हैं हम लोग यानी सेकेंड एग्जाम्पल क्या है, चलिए क्या है सेकेंड एग्जाम्पल, देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्या है सेकेंड एग्जाम्पल में, चलिए I help you, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एग्जाम्पल है। I help you, तो यहाँ पे जो सब ऑब्जेक्ट क्या है, यू है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पैसिव में, वो सब्जेक्ट बन जाएगा, you are helped by me. चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, you are helped by me. देखिए सारे में क्या आ रहा है, वर्ब थ्री आ रहा है, तो आपको ध्यान में रखने हैं कोई भी PASSIVE VOICE में वर्ब थ्री का ही यूज़ होगा, चाहे प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो या फ्यूचर में हो। उसके बाद है सेकंड, सी टीचेज you, क्या है, सी टीचेज you, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, you are taught by her. यहाँ पे क्या हो जाएगा, शी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा, और यू का यहाँ ही यू ही रहेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, you are taught by her, taught यहाँ पे वर्ब थ्री है, we three है। चलिए अब अगला एग्जाम्पल को देखिए, ये जितने भी एग्जाम्पल है आपको ध्यान में रखने हैं, कंडीशन रूल सारे, क्योंकि आपको एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वॉइस। चलिए we respect him, यहाँ पे we respect him, तो यहाँ पे हिम क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो उसका सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, ही, हिम का ही हो जाएगा। He is, यहाँ पे रेस्पेक्ट का थर्ड फॉर्म हो जाएगा रेस्पेक्टेड बाई अस, वी का क्या हो जाएगा यहाँ पे, अस हो जाएगा, तो वी यानी he is respected by us हो जाएगा। अब देख लेते हैं हम लोग अगला example, people speak Hindi in Bihar, क्या बोला जा रहा है, people speak Hindi in Bihar, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हिंदी इज, क्या हो जाएगा, Hindi is spoken in Bihar. यहाँ पे जो इसका PASSIVE VOICE क्या हो जाएगा, speak Hindi is speak spoken, sorry speak का यहाँ पे जो थर्ड फॉर्म हो जाएगा स्पोकन हो जाएगा इन बिहार। चलिए जो अब अगला एग्जाम्पल है उसको देख लेते हैं हम लोग। चलिए क्या अगला एग्जाम्पल क्या है, we expect good news, क्या हो जाएगा, we expect good news, तो यहाँ पे जो आपका यहाँ पे पैसिव में क्या हो जाएगा, good news is expected, sorry यहाँ पे कुछ मिस हो चुका है, we expect good news, good news is expected by, यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाई अस। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, good news is expected by us हो जाएगा। ये क्या हो गया, एक्टिव हो गया हमारा, और ये हमारा क्या हो जाएगा, पैसिव हो जाएगा। देखिए सारे में थर्ड फॉर्म आ रहा है वर्ब का, तो आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए हम लोगों ने यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट में कर लिया। प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल क्या होता है मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग देखेंगे अगला क्या देखेंगे, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। तो हम लोग देखेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में एक्टिव को पैसिव में कैसे बदला जाता है, तो आपको रूल याद रखने हैं। चलिए यहाँ पे क्या है, फर्स्ट रूल को देखिए आप लोग, पैसिव फॉर्म में कैसे बदलेंगे उसको? सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब क्या होगा यहाँ? एम is are होगा। चलिए उसके बाद यहाँ पे क्या होगा? बीइंग। यस यस, आपको अगर कोई भी कॉन्टीन्यूस में हो, कॉन्टीन्यूस में कोई भी टेंस कब होता है? जब वर्ब के साथ I N G जुड़ा हो तब हम उसको कॉन्टीन्यूस में बोलते हैं। तो आपको देखना है कोई भी कॉन्टीन्यूस में हो, प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो, फ्यूचर में हो, वहाँ में बीइंग लगना ज़रूरी है। चलिए यहाँ पे क्या लगेगा आपका? बीइंग लगेगा। उसके बाद वर्ब थ्री, देखिए वर्ब थ्री सारे में आ रहा है, यानी वर्ब थ्री आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, वो हर सेंटेंस में लगा रहेगा। तो देखते हैं हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से। चलिए क्या है, देखिए एग्जाम्पल आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्या है यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, I am eating a mango. क्या बोला जा रहा है? I am eating a mango. यहाँ पे ईटिंग क्या है? इट के साथ I N G जुड़ा हुआ है, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। तो मैंने आपको बता दिया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस होगा तो is M R लगेगा, उसके बाद प्लस बीइंग लगेगा। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे क्या है, I am eating a mango. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए मैंगो, यानी जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे वो सब्जेक्ट हो जाएगा। ए मैंगो is, मैंने आपको हेल्पिंग बताया था is M या आर लगेगा, तो यहाँ पे क्या लगेगा? ए मैंगो is being. मैंने बताया था जो कॉन्टिन्यूस में होगा उसके आगे बीइंग लगेगा, तो यहाँ पे बीइंग वर्ब की third form eaten by me. चलिए ये हो गया, क्या हो गया? पैसिव में हो गया, कौन सा? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में I a mango is being eaten by me. चलिए अब दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं, दे आर सिंगिंग सॉन्ग्स. यहाँ पे क्या हो जाएगा? दे आर सिंगिंग सॉन्ग्स. ये भी कौन सा है? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सॉन्ग्स आर बीइंग संग। यहाँ पे जो सॉन्ग है, सॉन्ग का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा? संग हो जाएगा। तो यहाँ पे songs are being sung by them. क्या हो जाएगा यहाँ पे? बाई देम। दे का क्या हो जाएगा? देम। चलिए उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग, they are repairing the bridge. क्या हो जाएगा? They are repairing the bridge. तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट बन जाएगा, क्योंकि हम लोग ने पढ़ा जो एक्टिव वॉइस में यानी जो ऑब्जेक्ट होगा वो पैसिव में क्या हो जाएगा? वो सब्जेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The bridge is being repaired. क्या हो जाएगा? The bridge, the bridge is being repaired. यहाँ पे जो रिपेयर का जो थर्ड फॉर्म हो जाएगा रिपेयर्ड हो जाएगा। और मैंने आपको बता दिया था जो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में क्या लगेगा? बीइंग का यूज होगा। चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? He is helping his mother. क्या बोला जा रहा है? He is helping his mother. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? His mother. यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है? His mother है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Subject his mother is being helped by him. चलिए तो यहाँ पे देखना है आपको सारे में यहाँ पे ईडी है, वर्ड की, वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रहा है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, तो यहाँ पे बीइंग यूज हो रहा है। तो ये आपको कंडीशन याद रखने हैं। अब हम लोग देख लेते हैं अगला एग्जाम्पल क्या है।
They are discussing the matter, क्या है? They are discussing the matter. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The matter is being discussed. Yes yes, क्या हो जाएगा यहाँ पे? The matter is being discussed. यहाँ पे डिस्कसिंग ये वर्ब की, वर्ब के साथ I N G जुड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा? वर्ब की थर्ड फॉर्म डिस्कस का क्या हो जाएगा? डिस्कस्ड हो जाएगा। The matter is being discussed by them, यहाँ पे क्या हो जाएगा? बाई देम। यस, तो आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग आगे। चलिए हम लोगों ने क्या पढ़ लिया? <clears throat> प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जो एक्टिव से वॉइस यानी एक्टिव से passive Voice. अब देख लेते हैं हम लोग, हम लोगों ने फिर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्टिव से passive Voice देख लिया। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को एक्टिव से वॉइस यानी passive Voice में बदलने का तरीका, रूल को देखेंगे। यहाँ पे देखिए पहले स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पे क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। चलिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को आप पहचानने का तरीका क्या है? कोई भी परफेक्ट में कब होगा? जब उसके साथ have has लगेगा प्रेजेंट में, तब हम कहेंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। चलिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाएगा? एक्टिव से passive में बदलने के लिए हैव या हैज़ होगा। उसके साथ क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिन हो जाएगा। हम लोगों ने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में क्या पढ़ा था? वहाँ पे बीइंग पढ़ा था, B E I N G, लेकिन यहाँ पे जो परफेक्ट में होगा उसके साथ या क्या लगेगा? बिल लगेगा वर्ब की थर्ड फॉर्म के आगे। देखिए यहाँ पे भी आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रहा है, यानी जितने भी सारे हैं सब जगह वर्ब थ्री ही आएगा, तो आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए देख लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से। क्या है एग्जाम्पल फर्स्ट में? I have finished the work. क्या बोला जा रहा है? I have finished the work. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The work has been finished by me. क्या हो जाएगा? The work has been finished by me. चलिए देखिए यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म के आगे क्या लगा है? बिल लगा है। और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में हम लोगों ने बीइंग लगाया था, तो आपको ध्यान में रखने हैं कहाँ पे क्या लगेगा। तो यहाँ पे फिनिश्ड के आगे क्या हो जाएगा? बिन हो जाएगा। कहीं भी आपको सेंटेंस में दिख जाए बिन तो आपको पहचान लेना है कि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में पैसिव फॉर्म है। चलिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The work has been finished by me. अब देख लेते हैं हम लोग अगला एग्जाम्पल क्या है? He has beaten Ram. क्या है? He has beaten Ram. तो यहाँ पे राम ऑब्जेक्ट के तौर पर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? वो सब्जेक्ट हो जाएगा। Ram has been beaten by him. क्या हो जाएगा? Ram has been beaten by him. यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म के आगे बिल लगा है, जो कि रूल में आपको यहाँ पे बता दिया गया है। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग अगला एग्जाम्पल।
क्या है अगला example, her sister has cheated her. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हर का क्या हो जाएगा यहाँ पे सी, जो ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट का यहाँ पे सब्जेक्ट के क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। She has been cheated by her sister. Yes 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 देखिए यहाँ पे भी थर्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ आगे क्या लग रहा है, बिन लग रहा है, जो कि मैंने आपको रूल में बता दिया था। She has been cheated by her sister. चलिए अगला क्या है, राम हैज़ डिस्टर्ब्ड मी। क्या हो जाएगा, राम हैज़ डिस्टर्ब्ड मी। तो यहाँ पे मी का क्या हो जाएगा, आई। यहाँ पे आई के साथ क्या लगता है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है, परफेक्ट में हैव लगता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I have been disturbed by Ram. क्या हो जाएगा, I have been disturbed by Ram. चलिए आपको यानी कंडीशन रूल याद रखने हैं, कहाँ पे कौन सा क्या आएगा। चलिए अब देख लेंगे हम लोग next exam. Someone has stolen, someone has stolen my pen. Yes yes क्या हो जाएगा, someone has stolen my pen. यहाँ पे क्या हो जाएगा, my pen has been stolen. क्या हो जाएगा, my pen has been stolen. Yes yes क्या हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे हम लोग अगला एग्जाम्पल क्या है, no one has seen him for the last ten years. क्या हो जाएगा, no one has seen him for the last ten years. तो यहाँ पे जो पैसिव में क्या हो जाएगा, he has not been seen for the last ten years. क्या हो जाएगा, he has not been seen for the last ten years. चलिए तो आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए अब देख लेते हैं हम अगला एग्जाम्पल क्या बोला जा रहा है, he has always helped me. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I have always been helped by him. चलिए आपको रूल याद रखने हैं, यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म के आगे बिल लगा है, उसके बाद यहाँ पे क्या लगा है, जो हैव लगा है, जो हेल्पिंग वर्ब है आई के साथ आता है पर, यानी परफेक्ट टेंस में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I have always been helped by him. चलिए हम लोगों ने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस भी कर लिया एक्टिव से वॉइस यानी एक्टिव से passive Voice में। अब देख लेंगे हम लोग आगे क्या है, आगे present perfect continuous tense. Yes yes क्या इसको भी देखेंगे हम लोग एक्टिव से पैसिव में, यानी एक्टिव से passive Voice में कैसे बदला जाएगा। तो इसमें भी हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से कवर करेंगे। चलिए यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। जब पैसिव फॉर्म में बदलेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे क्या आ जाएगा, have has, have आएगा या हैज आएगा, उसके साथ क्या आएगा, यहाँ पे बिन आएगा, फिर उसके बाद क्या आएगा, बीइंग आएगा, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। यस हम लोगों ने यानी किसमें यानी क्या पढ़ा था उसमें, जो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस था तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वर्ब की थर्ड फॉर्म के आगे बीइंग लगेगा, और जो प्रेजेंट परफेक्ट था उसकी मैंने क्या बताया, उसके आगे बिल लगेगा। तो यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस दोनों है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा, बिन आएगा, उसके बाद बीइंग आएगा, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। चलिए एग्जाम्पल को देखते हैं, फिर हम लोग क्लियर करते हैं डाउट को। They have been doing the research for years. क्या बोला जा रहा है, they have been doing the research for years. यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैसिव द रिसर्च, यहाँ पे जो क्या है ऑब्जेक्ट है तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट बन जाएगा द रिसर्च हैज़ बीन। यहाँ पे आपको बता दिया था हैव या हैज़, उसके साथ बीन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा द रिसर्च हैज़ बीन, उसके बाद क्या पे यहाँ पे क्या है बीइंग, तो the research has been being, verb की थर्ड फॉर्म डू का क्या हो जाएगा, डन हो जाएगा फॉर ईयर्स। तो यहाँ पे क्लियर हो गया the research has been being done for years. चलिए अब देख लेते हैं हम लोग दूसरा एग्जाम्पल क्या है, we have been digging the well for ten years. We have been digging the well for ten years. यहाँ पे क्या हो जाएगा, द वेल हैज़ बीन, यहाँ पे क्या हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब हैज़ हो जाएगा, उसके बाद बीन हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा बीइंग, उसके बाद डिग का जो थर्ड फॉर्म होता है वो होता है डग, तो क्या हो जाएगा the well has been dug for ten years. चलिए हम लोगों ने यानी इसमें क्या कर लिया, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एक्टिव से PASSIVE VOICE, उसके बाद प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस का एक्टिव से PASSIVE VOICE, उसके बाद प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का एक्टिव से PASSIVE VOICE, उसके बाद हम लोगों ने चौथे में प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का एक्टिव से PASSIVE VOICE कर लिया है। चलिए तो हम लोगों ने यानी जो प्रेजेंट टेंस के थे हम लोगों ने सारे को कंप्लीट कर लिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम लोगों ने इसमें यानी जो ये पार्ट वन है और पार्ट सेकंड में हम लोग पास्ट टेंस के यानी जो जितने भी है एक्टिव से पैसिव सारे को करेंगे। चलिए अगर आपको क्लास अच्छी लगी होगी तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों में उसको शेयर कीजिएगा। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। Till then bye bye, tata, see you on the next video.